अस्सलाम वालेकुम, Maair Vlogs में वेलकम। आज के Vlog में हम चलेंगे बकरा मंडी और वहाँ जाके हम देखते हैं कि आज हमारे हिस्से में नसीब में क्या आता है। हम बकरा लेते हैं या वेडी लेते हैं। सुनने में आ रहा है रेट बहुत हाई है इस साल। तो चलिए Vlog शुरू करते हैं और देखते हैं हमारे हिस्से में क्या आ रहा है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मंडियाँ जो होती हैं ये शहर से बाहर ही लगाई जाती हैं और मवेशी मंडी तो कुछ ज़्यादा ही बाहर लगाई जाती है। यहाँ से शुरू हो रही है ऊँटों की मंडी। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो अगले साल मैं ऊँट ज़रूर कुर्बान करूँगी, मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ है और आप सल्लम की सुन्नत भी है। तो रोड क्रॉस करके यहाँ से जी मंडी स्टार्ट हो रही है। शदीद किस्म का रश है और जानवरों का, इंसानों का, गाड़ियों का, और साथ में शदीद किस्म की हब्स और गर्मी भी है। तो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी तो करनी है और मुझे शौक़ होता है कि मैं जाके जानवर देखूं, अपनी पसंद का ख़रीदूं। तो इस हिसाब से मैं इस कंडीशन में भी खुद ही आई हूँ माशाल्लाह। जैसा कि आप देख रहे हैं मंडी में अच्छा खासा इंतज़ाम है सिक्योरिटी का, लेकिन रश भी बहुत ज़्यादा है। बच्चा पार्टी आई हुई है फैमिलीज़ के साथ यहाँ बकरे देखने पसंद करने। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे बकरे हैं, लेकिन इस दफ़ा जो रेट हैं तौबा तौबा, जो जिस बकरे का रेट पिछले साल इन्होंने तीस हज़ार बताया था, इस साल उसका साठ से सत्तर हज़ार रुपये बता रहे हैं, मतलब डबल से भी कुछ ज़्यादा। बहरहाल बकरे माशाअल्लाह बड़े प्यारे प्यारे हैं और कुछ बकरे मुझे अच्छे लगे, लेकिन उनके रेट बहुत ज़्यादा हाई हैं। यहाँ पर तकरीबन सारे जानवर मिल रहे हैं, लेकिन तकरीबन सबके रेट डबल हैं पिछले साल से। पिछले साल कोरोना की वजह से लोगों ने इतनी ज़्यादा कुर्बानी नहीं की थी, तो मैं पिछले साल भी मंडी में आई थी, तब इतना रश भी नहीं था और इतने रेट भी नहीं थे, लेकिन इस साल तो कमाल के रेट्स हैं और कमाल का रश है और गर्मी बहुत ज़्यादा है। जानवरों का भी यहाँ बुरा हाल है, उनके लिए कोई ख़ास पानी का, छाँव का इंतज़ाम नहीं है। ये बहुत बुरा कर रहे हैं इन जानवरों के साथ, ऐसा नहीं करना चाहिए। एक तो ये बेचारे बेज़ुबान जानवर हैं, दूसरा इतने नेक मकसद के लिए यहाँ आए हुए हैं, तो इनको तो ख़ुसूसी प्रोटोकॉल देना चाहिए, इनका स्पेशल ख्याल रखना चाहिए। ये देखें रश हद से ज़्यादा है। यहाँ पर कुछ बकरे हैं मुझे पसंद आ रहे हैं, इधर आपको करीब से दिखाती हूँ, और इनके रेट तकरीबन सत्तर अस्सी हज़ार एक एक बकरे का है। तो उनसे बात की कि भाई इतने ज़्यादा रेट्स क्यों हैं, तो कह रहे हैं जी मंडियों के किराए और इनका चारा पानी और पता नहीं क्या क्या बता रहे हैं, टैक्सेस वगैरह देने पड़ रहे हैं, तो रेट्स इसलिए इस साल ज़्यादा हैं। बकरे तो नो डाउट माशाल्लाह बहुत प्यारे हैं, लेकिन फिर भी इतना रेट तो नहीं है ना। इतना रेट तो वैड़ी का होता है तकरीबन, जबकि पिछले साल तो वैड़ियाँ भी पचास साठ सत्तर हज़ार तक की रेंज में मिल रही थी। इस दफ़ा वैड़ियों का भी पता किया, उनके भी बड़े रेट हैं, डेढ़ लाख, एक लाख और इससे भी ऊपर ऊपर। तो जो एक लाख में है वो कुछ मुनासिब वैड़ियाँ हैं, लेकिन लाख रुपए तो फिर भी उनकी कीमत नहीं है, साठ से सत्तर हज़ार में ठीक है। ये देखें तो बहरहाल हमें ढूंढते ढूंढते आखिरकार एक बकरा पसंद आ ही गया। मेरे हस्बैंड को पसंद आया है तो ज़ाहिर है मैंने भी पसंद कर लिया, जो हमारे नसीब का है। तो बकरा आपको मैं दिखाती हूँ कि कौन से वाला बकरा है।
तो बकरा है जी ये वाला, ये हमें अच्छा लगा है और इसकी प्राइस भी थोड़ी मुनासिब है। और यहाँ पर सबसे मज़े की बात मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर एक पिंक बकरा मौजूद है, ये देखें, और इसकी ब्लू आइज़ है, नीले कलर की। बड़ा ही प्यारा था दिखने में, कैमरे में इतना अच्छा नहीं आ रहा, बिल्कुल वाइट और पिंक सा और ब्लू आइज़, लेकिन इसका रेट काफ़ी ज़्यादा है। बहरहाल जिस स्पीड से मैं मंडी के अंदर घुसी थी उससे ट्रिपल स्पीड में मैं वापस निकली हूँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत गर्मी है और कोई सिस्टम नहीं है यहाँ खाने पीने का या छाँव का या किसी भी तरह का। तो बहरहाल बकरा हमने ले लिया है, ये इसके लिए कुछ थोड़ी सी ज्वेलरी लेते हैं, प्यारी सी मिल रही है यहाँ। तो अब जी बकरे को घर ले जाने के लिए इंतज़ाम कर रहे हैं सवारी का, तो एक रिक्शा मिला है और मेरे नसीब में, मेरे हिस्से में यह है कि मैंने रिक्शे में बकरे के साथ बैठना है। तो अब मैं फिर अपने हस्बैंड के साथ आई थी बाइक पे, अब मैं रिक्शे में बैठ रही हूँ और हस्बैंड मियाँ साथ साथ चलेंगे। तो आपको रास्ते में दिखाती जाऊँगी। स्पीड में थोड़ी बढ़ा रही हूँ वीडियो की क्योंकि लंबी वीडियो हो जाएगी। और बकरे मियाँ बड़े खुश थे रिक्शे के अंदर, मतलब बड़ा कॉन्फिडेंट बकरा है और बड़ा ही लाड शाड कर रहा है, बड़ा अच्छा बकरा है माशाल्लाह। अल्लाह ताला कुर्बानी कबूल करे। जिस जिसने इखलास से कुर्बानियाँ ली हैं अल्लाह उनकी कबूल करे, और जिन्होंने नहीं ली अल्लाह ताला उनको तौफीक दे। तो ये हस्बैंड साहब साथ साथ जा रहे हैं <laughs> और मैं रिक्शे में बैठी वीडियो बना रही हूँ बकरे की भी और हस्बैंड मियाँ की। तो चलिए फिर जब घर पहुँच के आपको दिखाती हूँ एंड तक। तो बच्चे जब घर लेके आए हैं तो बच्चे बड़े खुश हुए बकरे को देख के और सबको माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा। तो आपको Vlog कैसा लगा आपने मुझे ज़रूर बताना है। तो हस्बैंड साहब ले आए हैं माशाल्लाह से घर बकरा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। जहाँ रहें खुश रहें, मुझे अपनी दुआओं में ढेर सारा याद रखें तो, और अपना भी ढेर सारा ख्याल रखा करें। सबको एडवांस ईद मुबारक। अगला Vlog बनाऊंगी बकरे की खुराक पे। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।